सत्ष्रियकाल टीवी पंजाब देख रहे धर्शकान्दा स्वागत मेहा दिपिका खोसला इस विले दिया हम खबर त्वाड़े नालज सांजी कर रहे हैं संजे सिंग नू राज सबा दे सदन दे विचो मौत तल कीता जान्दा है मामला मनिपुर्दे मुद्धे उते प्रदानमंत्री नरेंदर मोधी दब्यान चौंदे सन और एसे मुद्धे नू लेके वेल दे विच पहुंच जान्देने और चेर्मैन जगदीब तनखड़े सामने आके ओ एस गालनू वार वार दहरांदेने हाला कि जगदीब तनखड़ों नदी गाल किती जावे ता उनाने संजे सिंग हुनानू बैठन दे लिया ख्या पर संजे सिंग नहीं बैठ दे और उस्तो बाद जगदीब तनखड उनानू पूरे मौनसून सेशन दे लिया राज सभा दे एस सदन तो मौतल कर दिनेने जैस दे विरोद्दे विच संजे सिंग ननाल विरोद्दी तिरा जिड़क की नवऑ नवँ गठ जोड बनेया है INDIA यानि के इंडिया एस गठ जोड दे विच जिडिया तिराने उस छबी तिरान दे आगू वी संजे सिंग दे नाल आन डट देने और इना दा तरना जो है इस फैसले दे खिलाफ एतरना सारी रात चलदा है आज तड़क सारवी संजे सिंग दे वलो एक तस्वीर जो है ओ सांजी कीती गई है और ओस तस्वीर दे विच ओ बापू दे मूर्ती दे बिल्कुल सामने बैठे होई नजर आ रहे ने और इस दिनाल ही कुछ होर लीडर भी मौजूद ने और तो अनुदर दे ये कि मामला हु तो क्यों पज रहने कोई गाल क्यों नहीं कर रहे एक ब्यान सिर्फ उन अदर सामने ओंदा है इस पूरे मामले ते ओवी उनासी दिन जरो इस पूरे कटना कर अमनों वापर जांद ने क्योंकि अजेवी उथे महाल कोई सुखाडा नहीं है तना पूरन स्थी अजेवी बनी होई है और उनासी दिन दे बाद मॉंसून सेशन शुरू होन तो पहला और जो एक बेहद इंसानियत नो शरमसार कर देन वाली वीडियो सामने ओंदी है दो औरता दी वीडियो वाइरल होन तो बाद प्रदानमंत्री दा ब्यान ओना के मन गुस्य दिना पर्या होया है दोश सब्सक्राइब कर दोश्तों वीडियो जुलाई दे विच सामने ओंदी है ते ओस्तों बाद गिरफ्तारियां दा सिलसला शुरू होन दा है ओदर मनिपूर्दे स्यम दी गाल कार लिए ता ओ यह आख देने केस तरह दियां हजारा ग्राउंड ते जाके देखो इस तरह दी ह कि यह इन्हा कुछ हो अपर गया ओस तो पहले कूई अक्शन क्यों नहीं लिया गया ऊथे राष्ट्रपती राजलागू क्यों नहीं किता गया लोकान मरन देले और ता नूं वे नूबेपत होन देले क्यों छड़ दिता गया इनन्हें भच्चेंग मौता द जिमेवार क्य है और सिएम जो है मनिपुर्दा उसता अस्तीफा आजे तक क्यों नी लिया गया कई सारे सवाल जो ने ओ विरोधियां देवलो कीते जा रहे ने और संजे सिंग जो राजसभा मेंबर ने आमाद में पाटी दे उना देवलो वी सवाल खड़े कीते जा रहे सी और वेल देवच पहुंच देने और अपनी गाल नू दोहर आंदेने और उना देवलो ते विरोधियां दे लीडरां देवलो यह मांग कीती जा रही सी के प्रदारमंत्री नरेंदर मोधी एस मामले देवते बहस करन संसर देविच पर दूसरे ही पास से जगदीब तन खड़ हुना देवलो संजे सिंघ बैठं भी अपील के जान दिया संझे संभॉधन किता जान दा है पर संजे सिंघ अवालो ही जगदीब तन खड़ देगा के कितै और संटो बाद संजे मंसून सेशण देली मौत्तल कर दिता जान्दा है तो अनुदास देए कि ए मामला हुन गर्मोंदा प्या नजर आ रहे हैं क्योंकि रागव चड़्डा दे वलोवी सवाल खड़े किते गए नाल दे नाल जो विरोधी तिरा ने गठ जोड किता है वाक वाक पाटिंगा दे लीडर वी असमें संजे साफत और उते आखरेने कि मामला मौतलीदा नहीं है मामला मनिपुर्दा है कि मनिपुर्दे विच जो कुछ होवा पर रहा है प्रदानमंत्री उस उते चुप की में रह सकते ने प्रदानमंत्री उस उते कुछ बोल क्यों नहीं रहे कोई कारवाई मनिपुर्दे विच शा पुझार किता और तो अनुदास देगे कि एस वीडियो देविच एक औरत जो है ओ एक फॉजी दी बीवी एक सुबेदार दी बीवी जो है ओ दसी गई के ओ रिटायर्ड सुबेदार है कारगिल दी लडाई देविच उसने जंग लड़ी सी और वो सुबेदार दा जो ब्यान सामने आया हो अपने आप देविच दिलनू चंजोड के राख देन वाला भ्यान की मैं देश ती राखी तक कर लई पर मैं अपने परिवार दी राखी नहीं कर सक्या उस्वेदार दा गुनाकार कॉन है उस दी बीवी दा गुनागार कॉन है बेशक होन क्या जा रहे है कि ए रफ्तार्यां हो गई याने पर तुन दस्द ये कि ए मामला अजे रुकने रहाए सुते स्यासत वी गर्माई हो या दूसरे पासे मनिपुर्दे विच हलात वी जो ने ओ अजे वी तनापूरण बने हो इने फिलहाल इस मामले दे उत्ते संजे सिंग हुना दा ब्यान वी सामने आया है कि कुछ कहरेने आओ सुन देया जैन साथियों इस वक्त मैं संसत के परिसर में हूं और राष्टपिता महात्मा गांधी जी की प्रतीमा के सामने हम लोगा धरना जारी है आज आपको पता होगा कि मुझे पार्लेमेंट से सस्पेंट कर दिया गया और सस्पेंट करने कि वज़ा सिर्फ इतनी थी कि मैंने प्रधान मंत्री जी से कहा कि आप मनीपुर की हिंसा पर आकर जवाब दीजिए और इस मांग को लेकर तीन दिनों से हम लोग टू सिक्स सेवन का नोटिस दे रहे थे आज 27 लोगों ने 267 का नोटिस दिया था सरकार से हमारी मांग थी कि प्रधान मंत्री जी मनीपुर की हिंसा पर जवाब दें मनीपुर की जो तस्वीरें आई जो वीडियो गाये पिछले दिनों वो हिर्दे विदारक मन को विचलित करने वाले अगर कोई भी समवेदंशील वेक्ती होगा तो उसको रात पे नीम नहीं आईगी और जब ये बय कारगिल का तो युद्ध लड़ा लेकिन अपनी पत्नी की रक्षा नहीं कर पाया यानि ये जब पता चला कि उसमें से जो दो महिलाएं थी उनमें से एक महिला जिनको दो महिलाओं को नंगा करके परेट कराए गया उनमें से एक महिला का पती वो कारगिल युद्ध में हिस प्रखताई पियुट्ट से सर्मिन्दा हैं। Lेकिन हमारे प्रधान मंत्री की शर्म नहीं आती हो नारा देते हैं बेटी बचाओ का बेटी पढ़ाओ का बड़ी-बड़ी बातें करते हैं। प्रधान मंत्री जी कैसे आप खामोस रह सकते हैं। डेस के एक हिस्से में बेटियों का बलातकार हो रहा है, महिलाओं को नंगा करके घुमाया जा रहा है, उनके साथ असलीलता की जा रही है, दरिंदगी और हैवानियत की जा रही है, छोटे-छोटे बच्चों का कत्त हो रहा है, लोगों के घर जलाया जा रहे हैं, बुजर्गों की मा अपताओं उबेहनों की हत्याएं हो रही हैं और आप चुप हैं, आप खामोस हैं, आपको शर्म नहीं आती, आप सदन में आके ज़वाब नहीं डे सकते हैं, आप कैसे इतने संवेदन हीन हो सकते हैं प्रधानमंत्री जी आप पूरी दुनिया की सैर कर रहे हैं, आपको चीता के फुटबॉलर पे ट्वीट करने और बोलने की फुरसत है आपको क्रिकेट के खिलारी की उंगली तूट जाये तो उस पे ट्वीट करने और बोलने की फुरसत है ये कैसा दोरा चरित रहे आपका प्रधार मंत्री जी अब क्या समस्ते है इस देश के लोगों किया मनीपूर क का हिस्सा नहीं है अगर इस प्रकार की दरिंदगी हैवानियत और हत्या की घटनाएं वहां हो रही है तो आप खामोस कैसे रह सकते हैं और मैंने कौन सा गुना कर दिया यह मांग करके कि प्रधार मंत्री को सदन में आके जवाब देना चाहिए प्रधार मंत्री को सदन में आक आपका मुख्यमंत्री कह रहा है कि ऐसी सैक्णों घटनाएं हुई है आपे नंगा करके महिलाओं को घुमाने की ऐसी घटनाएं आगजनी की और लोगों को मारने की हो रही है यह मुख्यमंत्री कह रहा है तो मैं सबसे एक ही अपील करना चाहता हूँ अगर जरासी भी कर सकते हैं मणीपूर हिंसा का विरोध कीजिए मणीपूर की दरिंदेगी और हैवानियत का विरोध कीजिए कारगिल का योद्धा वरिटायर्ट सुबदार आपसे सवाल कर रहा है पूछ रहा है कि मैंने तो भारत माता की रक्षा 말 के लिए कारगिल है मढणँपुर की बेटीओं की वहां के बुजर्गों की वहां के माताओं बेहनों की वहां के बच्चों की आवाज उठहने की आप सब की जिम्मेदारी है जो वहाँ चर्च चलाय जा रहे हैं मंदित तोड़े जा रहे हैं उन मुद्दों को उठाने की आईए हम सब मिलकर मणी फूर की हिंसा के खिलाब अपनी आवाज बुलंद करें तफल हाल मामला पूरी तरह गर्माया होया है विरोधी तिरादेवलो लगातार पाजपानु केरिया जा रहे है प्रदानमंत्री नरेंदर मोधी नुलेके कही तरह दे सवाल खड़े किते जारेने मनिपूर्दियां स्थितियां आपने आप देवेच ही सरकार देले वी चिंता तरह दा विशा बढ़ियां हो याने हुन देखन वाली गाले होवेगी कि कोई वड़ी कारवाई कदोक तक किती जान दिया और मनिपूर्दे वेच जो हलात बढ़े होए ने उथे शान्ती कदोक तक बहाल हों दिया जो वी अपडेट सोन गे तो अड़ेनाल सांजे कर दे र चाप